Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे ऑसम चैनल थापा टेक्निकल पे। एंड बताना चाहूँगा गाइस आज को बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है बिकॉज आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप अपना खुद का एक एक्सटेंशन कैसे क्रिएट कर सकते हो for your Chrome web browser. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो सच में बहुत ज़्यादा ऑसम होने वाला है बिकॉज आप में से बहुतों ने you know आप जब भी इस तरीके से एक्सटेंशन कोई भी आप यूज़ करते हो आपके मन में भी कभी ना कभी आया होगा if you are a programmer, obviously आप एक प्रोग्रामर हो, कि काश मैं अपना भी एक एक्सटेंशन बना सकूँ एंड उसको यूज़ कर सकूँ। तो गाइस फाइनली आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक्सटेंशन बनाना कितना ज़्यादा ईजी एंड सिंपल है। एंड आप ऑलरेडी देख सकते हो कि मैंने ऑलरेडी थापा जोक्स करके एक एक्सटेंशन बनाया है, उसका वर्जन आप यहाँ पे देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हो कि यूनिक आईडी दी हुई है, ये तो चलो ठीक है, लेकिन इसका यूज़ क्या होगा। देखो गाइस, मैं अगर यहाँ पे चलता है multiple option I mean extension, जिसमें से आप देख सकते हो I already uploaded an icon too, right, एक आइकन भी मैंने अपलोड किया है। एंड दी मोमेंट मैं इस एक्सटेंशन पे क्लिक करता हूँ, so three two one and boom guys, see आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे मुझे you know joke of the day and every day जब भी आप इस पे क्लिक करोगे आपको एक न्यू रैंडम जोक्स मिलेंगे। तो uh, मैंने जस्ट नोटिस किया कि मुझे ये एक फ्री वर्जन वाला मिला है चक नॉरिस वाला, बट समहाउ ये थोड़ा सा एडल्ट टाइप वाला ये थोड़ा दे रहा है, बट इट डजेंट मैटर। मेरा मेन मकसद आप लोगों को ये दिखाना है कि आप अब अपना खुद का एक्सटेंशन कैसे क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। Alright guys, I really hope आपको पता चल गया होगा व्हाट इज एन एक्सटेंशन, इसका क्या यूज होता है। आप देख सकते हो अब मल्टीपल एक्सटेंशन है जिसके बहुत सारे काम होते हैं, बट आज एक मैं आपको इन जनरल भी बताऊंगा कि एक्सटेंशन आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। एंड ये दिखने में जितना मुश्किल लगता है उतना एक्चुअल में है नहीं, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। ऑलरेडी कैसे क्रिएट करना है, कैसे होस्ट करना है, वो सब मैं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। लेकिन उससे पहले गाइस बताना चाहूँगा, कल ही के दिन मैंने वीडियो अपलोड किया थापा टेक्निकल कोड फेस्ट, इस पर जरूर पार्टिसिपेट कीजिएगा, बिल्कुल फ्री है। इस वीडियो को एक बार चेकआउट कीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेरे लिए ये होगा कि गाइस अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारा नेक्स्ट टारगेट है five lakh subscriber and right side में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए, ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। ऑल राइट गाइस, सब्सक्राइब प्लीज़ जरूर कर लीजिएगा, बहुत मोटिवेट मिलता है एंड इन फ्यूचर मैं और ऑसम वीडियोस लेके आने वाला हूँ, ठीक है। ऑल राइट गाइस, तो देखिए सबसे पहले क्या करना है आपको, यहाँ पे बहुत डिटेल में उन्होंने बताया है, इसको आप गो थ्रू कर लीजिएगा, लेकिन मैं बताता हूँ। देखिए आपको क्या करना है, अब कोई भी कोड एडिटर आप ओपन कर लीजिए सिंपल, ठीक है। आपको एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना होगा, तो मैं एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ। मैं हालांकि डायरेक्टली वीएस कोड के थ्रू जाके मैं कर रहा था, लेकिन आप कैसे भी क्रिएट करके एंड देन उसको वीएस कोड में आप ओपन कर सकते हो। सो राइट क्लिक कर रहा हूँ, न्यू फोल्डर, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यूट्यूब, मैं लिख देता हूँ यूट्यूब थापा एक्सटेंशन, ऐसा कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। एंटर हिट, ठीक है। इस पर मैं गया मैं and select folder, this is it. Now अब आप कंप्लीटली देख सकते हो कि मैं एक ब्लैंक फोल्डर के अंदर आ चुका हूँ। तो अपना एक्सटेंशन क्रिएट करने के लिए Google chrome में the first thing we need is manifest file. तो सिंपली गाइस एक न्यू फाइल क्रिएट कर रहा हूँ एंड मैं लिख देता हूँ मैनिफेस्ट मैनिफेस्ट डॉट जेसन, आपको मैनिफेस्ट डॉट जेसन लिखना है and this is it. And यही सेम आपका हर जगह काम आता है guys, progressive web apps and all में भी, ठीक है। इसको मैं हटा दे रहा हूँ, साइड कर दे रहा हूँ। आपको एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है। आप बहुत क्लियरली देख सकते हो here we have our name, हमारा उसका डिस्क्रिप्शन एंड ऑल, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वही चीज़, तो सबसे पहले देखो गाइस ऑटोमेटिक सजेशन आ जा रहा है। आप नाम दे दीजिए थापा जोक, आप कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। एंड हाँ, जब आप इस तरीके से जेसन फाइल क्रिएट करते हो, आपका key and then value, property and then value both must be inside your double या सिंगल कोट्स, ठीक है। एंड then आपको यहाँ पे गाइस सिंपली डिस्क्रिप्शन लिखना पड़ेगा और इसकी स्पेलिंग आपको सही लिखना है, बस स्पेलिंग बहुत ज़्यादा मैटर करता है यहाँ पे। और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ get a new jokes every day, get a new jokes, joke तो एक ही आएगा एवरी डे, ठीक है। ऑल राइट परफेक्ट, आपको एक कॉमा देना है। एंड then guys अब आपको यहाँ पे वर्जन बताना पड़ेगा कि इसका वर्जन क्या है, ठीक है। एंड बाय डिफ़ॉल्ट मोस्टली लोग इस तरीके से लिखते हैं zero dot zero dot one, आप उसको अपडेट कर सकते हो, कॉमा एंड then guys अब आपको यहाँ पे मैनिफेस्ट का वर्जन लिखना पड़ेगा। So manifest dot JSON, sorry not JSON, लेकिन पहले इसको कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड हाँ, अब आप यहाँ पे मैनिफेस्ट का वर्जन आपको थ्री लिखना पड़ेगा because two is already deprecated, ठीक है। ऑल राइट गाइस, तो सिंपली कंट्रोल एस सेव कर दीजिएगा एंड uh, और लेट्स सी, ये देखो version name, version, icons, icons अभी मैं आपको बताऊंगा, डिस्क्रिप्शन हो चुका है। तो गाइस इतना तो कंप्लीट हो गया, लेट it be, ठीक है। एंड मैं बस ये दिखाना चाहता था, ये देखिएगा इस मैनिफेस्ट का जो वर्जन थ्री इन्होंने लिखा है, because to अब नहीं लिखा जाता, आपको थ्री के बाद ही लिखना पड़ेगा, आप थ्री लिख के छोड़ दीजिएगा, ठीक है। सो दिस इज इट, इतना मेरा काम हो चुका है। सिर्फ इतना अगर मैं लिखता हूँ, ठीक है गाइस, मेरा ऑलरेडी बहुत काम हो चुका होगा यहाँ तक। अब आपको क्या करना है, ये जो आपका फाइल है ये रेडी हो चुका है गाइस। सिर्फ अगर आप इतना भी लिखते हो तो आपका एक्सटेंशन एकदम रेडी हो चुका है। मैं अभी आपको बताता हूँ कैसे। देखिए वंस आपने इतना जो क्रिएट कर लिया है, अब सिंपली आपको क्या करना है गाइस, आपको चलना पड़ेगा, ये देखो यहाँ पे आपको इस तरीके से क्रोम, ये आपको बेसिकली एक्सटेंशन को एक्सेस करना है, तो डायरेक्टली आप इस तरीके से एक्सेस कर सकते हो, मतलब दिया आप मल्टीपल वे से आप एक्सटेंशन को एक्सेस कर सकते हो। अब एकदम टॉप पे देख लीजिएगा इस, अगर डेवलपर मोड आपका ऑन नहीं है तो आपको डेवलपर मोड को पहले ऑन करना है। Then we have a load unpacked, आपको इस पर क्लिक करना होगा। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैं अपने फोल्डर पे आ चुका हूँ एंड then यूट्यूब थापा है, इस पर आपको क्लिक करना है and then select the folder. And यहाँ पे बहुत ऑसम हमें एक वार्निंग दिया जा रहा है कि बता रहा है कि मैनिफेस्ट अंडरस्कोर वर्जन की जो है वो मिसिंग है। ऑल राइट परफेक्ट। देखो अब मैं आपको एक बेस्ट पार्ट बताता हूँ। इस तरीके से मैंने लिख दी कंट्रोल एस से, एक्चुअल में हमें मैनिफेस्ट अंडरस्कोर वर्जन लिखना था, ठीक है। ये बहुत ऑसम है, अच्छा हुआ ऐड आया, आई मीन एरर आ गया, कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। अब यहाँ पे चलना है, सेम वही करना, अगेन इस पर क्लिक मैं यहाँ पे चलता हूँ, मेरा यूट्यूब इस पर आपको जाना है, सिलेक्ट करके select folder, and boom guys see we have our Thapa joke. देखो get a new joke every day. कितनी इजीली आपका जो एक्सटेंशन चैनल है, बेसिकली एक्सटेंशन पेज में आपका एक्सटेंशन आ गया। ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। बट करेंटली अब मैं फिलहाल यहाँ तो आपने जो इंस्टॉल किया वो दिखता है, लेकिन यहाँ पे अगर आप चलोगे तो देखो गाइस थापा जोक यहाँ पे भी मुझे आ चुका है। इस पर अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ कुछ नहीं होता, लेकिन मैं अगर अपने वाले पे क्लिक करता हूँ तो मुझे कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा होता है, ठीक है, सिंपल जोक्स। तो मुझे वो भी चाहिए। एंड एक और चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे आइकन दिख रहा है एंड बाय डिफॉल्ट एक पॉपअप ओपन होता है, ठीक है। तो वो सब चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। देखो अगेन आपको एक यहाँ पे कॉमा देना है। Now we need something action, now we need an action, right, हमें एक्शन चाहिए। तो वो एक्शन यहाँ पे देखो कितनी इजीली, उसके लिए मैं एक और ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम होगा action, and then inside our action object अब डिफॉल्ट कर, देखो ये बाय डिफॉल्ट नाम है, आपको यही लिखना पड़ेगा डिफॉल्ट पॉपअप, क्योंकि एक पॉपअप आ रहा है ना उस पर जब हम क्लिक करते हैं। सो डिफॉल्ट पॉपअप आपको लिखना है, यहाँ पे आपको चलना है एंड उस फाइल का नाम आपको ऐड करना है। तो बाय डिफॉल्ट जो मेरा नाम होने वाला है मैं लिख देता हूँ popup dot H T M L. This is it, popup dot H T M L basically आपका जो main index dot H T M L होता है इन आवर वेबसाइट की दुनिया में। तो यहाँ पे popup dot H T M L मैंने रख दिया उसका नाम, क्योंकि देखो ना क्या लिखा है यहाँ पे डिफॉल्ट, जब क्लिक करोगे तो कौन सा डिफॉल्ट पॉपअप आएगा, तो मैंने बोल दिया ये वाला जो फाइल है वो आएगा, सिंपल, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है कि नहीं। And then we need an icon also, right, हमें आइकन भी तो चाहिए। सो डिफॉल्ट अंडरस्कोर आपको सिंपल लिख देना है आइकन। एंड अब आइकन देखो गाइस, मैं आपको बताता हूँ एक चीज़, यहाँ पे आइकन मेरे पास फिलहाल है नहीं, लेकिन मैं इस तरीके से लिख के छोड़ दे रहा हूँ, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। तो अब मुझे आइकन भी चाहिए, तो मैं यहाँ चलता हूँ, ये देखो ये वाला जो आइकन है इसको राइट क्लिक कॉपी, मैं यहाँ पे चलो अपने इस वाले पे देखो गाइस, ये हमारे फिलहाल अभी सिर्फ एक ही फाइल है, राइट क्लिक करूंगा एंड then paste कर दूंगा। This is it. So we have one icon जिसको मैंने पेस्ट कर दिया है। Don't worry, ये सबका सोर्स कोड बिल्कुल फ्री में आपको मैं नीचे प्रोवाइड करा दूंगा, ताकि कोई टेंशन ना हो। बस प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को एक लाइक एंड दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। ऑलराइट, इतना मेरा काम हो गया है। अब आप ध्यान से देखना, मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, फिलहाल अभी मुझे कुछ दिख नहीं रहा। देखो Thapa joke as it is है, बट the moment इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो रिलोडेड हो गया है, ठीक है। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, सो बूम गाइस, सी ये देखो मुझे आइकन आ गया। एंड अब इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो मुझे देखो your file couldn't be access. अब एटलीस्ट कुछ आ रहा है, एटलीस्ट धीरे धीरे you know धीरे धीरे बिल्डअप हो रहा है, कुछ ना कुछ हो रहा है क्लिक करने पे। ऑलराइट, मैं यहाँ पे चलूँगा। नाउ ये जो मेरा popup dot H T M L, इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ। बेसिकली मुझे फाइल क्रिएट करना पड़ेगा यहाँ पे, सो मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ। This is it. अब यहाँ पे गाइस नॉर्मल आपका जो एच टी एम एल लिखते हैं, आपको जो लिखना है अब यहाँ पे लिखो, पूरा वेबसाइट चिपका दो, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Thapa jokes. So now guys इसके अंदर सिंपली मैं एक पैरा टैग लिख रहा हूँ जहाँ पे होगा, आ, मैं लिख देता हूँ इस तरीके से जोक ऑफ द डे, ठीक है, joke of the day, simple, ठीक है, कंट्रोल एस सेव। एंड इसी के नीचे मैं चलूँगा, एक और पैराग्राफ लूँगा, उसको एक आईडी दूंगा मैं, क्योंकि जो जोक मुझे मिल रहा है वो एपीआई से मिल रहा है, तो इसमें मैं JavaScript भी ऐड करूंगा तो बहुत मज़ा आएगा।
ठीक है। एंड वो जो आईडी होगा मैं लिख देता हूँ माई जोक करके, ठीक है। एंड यहाँ पे एज इट इज़ मैं फिलहाल बाय डिफ़ॉल्ट के लिए थापा टेक्निकल लिख के छोड़ देता हूँ। अगर बाय चांस अगर वो एपीआई फेल हो गया तो मुझे फिर भी थापा टेक्निकल दिखाई देगा। सिर्फ इतना लिखने मात्र से भी अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ गाइस, आप ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे चलूँगा, ठीक है, इसको खाली मुझे रिफ्रेश करने की देरी है। अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ, अब आप boom guys, joke of the day and then Thapa technical, at least मुझे इतना आ रहा है। क्यों ना इसको मैं थोड़ा सा स्टाइल कर दूँ, you know कितना ऑसम होगा, आपके माइंड में आ रहा होगा काश मैं इसमें सी एस एस ऐड कर सकता, तो वो मैं आपको ऐड करके बताता हूँ। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक और फाइल क्रिएट करना होगा स्टाइल डॉट सी एस एस, ठीक है। मैं मेरे पास already style dot C S S है एंड इसमें ज़्यादा कुछ है भी नहीं, सिंपल बच्चों वाला है। कंट्रोल एस सेव। तो बेसिकली पैडिंग दी मैंने, फॉन्ट साइज दे दिया, मिनिमम विड्थ बोला कि इतना होना ही चाहिए ताकि कल के दिन अगर जो कोई छोटा कोई बड़ा तो वहाँ पे वो you know space का कोई कमी ना हो, तो बाय डिफॉल्ट उसको एडजस्ट कर लेगा। एंड बॉक्स शैडो दे दी। नाउ ये जो मेरा सी एस एस है वो मुझे यहाँ पे चाहिए ना, तो ये बहुत ज़्यादा सिंपल है गाइस, आपको कुछ नहीं करना। जैसे नॉर्मल हम सी एस एस इंक्लूड करते हैं, आपको सी एस एस इंक्लूड कर देना है। अगेन आपको यहाँ पे चलना है, मैं यहाँ पे इसको एक बार रिफ्रेश कर दूंगा, मैं यहाँ पे चलूँगा। अब अगर इस पर मैं क्लिक करता हूँ, ये देखो joke of the day and then Thapa technical, कितने ऑसम तरीके से उतना है। एंड बाय डिफॉल्ट मुझे यहाँ पे 300 बेसिकली 300 पिक्सल का मुझे वो मिल रहा है, विड्थ मिल रहा है, डेट्स वाई इस तरीके से। एंड बहुत ऑसम लग रहा है ये, है ना, कितना ज़्यादा awesome. All right, now finally सब कुछ तो हो चुका है, बट नाउ आई नीड कि उसमें एक जोक आए एवरीडे जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा। तो मुझे क्या करना पड़ेगा गाइस, यहाँ पे मैं चलता हूँ इंडेक्स डॉट जे एस, मैं एक और जे एस का फाइल क्रिएट कर रहा हूँ सिंपल, ठीक है। It's super duper easy guys. सबसे पहले मैं चाहूँगा window dot add event listener, ठीक है। मैं यहाँ पे एक इवेंट लिसन, लिसन कराना चाहूँगा एंड that is जब भी हमारा पेज होगा लोड, तो गाइस मैं सिंपल एक फंक्शन को कॉल करना चाहूँगा एंड जिसका नाम होगा गेट जोक्स, ठीक है। एंड दिस इज इट, मेरा काम हो गया है, ठीक है। तो जब भी पेज लोड होगा ये हमें बेसिकली मिलने वाला है। सो कॉन्स्ट गेट जोक्स, मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, इट्स सुपर डुपर ईजी, ठीक है। अब बस गाइस हमें क्या करना है, यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड हाँ वो एपीआई आपको प्रॉमिस रिटर्न करता है ना, so we will go with async, ठीक है। आप प्रॉमिसेस भी यूज़ कर सकते थे। And then we will go with try and then catch. हालांकि इतना इसकी कोई नीड तो है नहीं मुझे ऐसा लगता है <laughs> बट जो भी हो let's go with try and then catch, ठीक है। मैं यहाँ पे एरर चिपका दूंगा, एरर एंड ठीक है, इसको रहने दो गाइस यहाँ पे as it is, you know क्या अगर एरर है तो रहने दो। बट यहाँ पे आप मुझे क्या करना है गाइस, कॉन्स्ट मेरे को जो भी रेस्पॉन्स आ रहा होगा अगर मैं फेच करता हूँ मेरे एपीआई को, एंड जो एपीआई मेरे पास है उसको मैं कॉपी, हालांकि एपीआई तो मेरे पास है ऑलरेडी, आप लोगों का सब इसका लिंक मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है। Copy and then all right, इसको मैंने कॉपी नहीं किया अच्छे से लगता है। कॉपी यहाँ पे आपको guys simple paste, this is it, मेरा काम हो गया।
ऑलराइट, यहाँ से मुझे डेटा आ रहा होगा एंड जो डेटा मुझे मिल रहा है वो कुछ एक ऑब्जेक्ट मिल रहा है जिसमें डायरेक्टली मुझे ये जो वैल्यू है उसको एक्सेस करना है, डॉट वैल्यू, एंड मुझे ये जो जोक है मुझे वो मिल जाएगा। एवरी टाइम मैं रिफ्रेश करता हूँ तो ये जो जोक से कुछ you know ठीक है, आप कुछ और जोक्स यूज़ कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड हाँ, ये आपको एक प्रॉमिस रिटर्न करता है। And if you don't know guys ये क्या है, मैं इतना डीप में नहीं जाऊँगा क्योंकि ऑलरेडी ये JavaScript का एक पोर्शन है, ठीक है। मेरा काम तो आपको सिर्फ एक्सटेंशन बताना था, बट बताना चाहूँगा JavaScript इन सिक्सटीन आवर्स के ऊपर ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। इसमें आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। सो मुझे यहाँ पे रेस्पॉन्स जो मिला, मुझे एक रीडिंग डेटा में चाहिए होगा। सो, uh, मैं अगेन वेट करूँगा एंड मेरा जो रेस्पॉन्स होगा उसको मैं जेसन में कन्वर्ट कर दूंगा ताकि उसको मैं रीड कर सकूँ। एंड अब गाइस मुझे कुछ नहीं करना, अब मुझे खाली ये जो मेरा पैराग्राफ टैग है उसका मुझे एक्सेस चाहिए, माई जोक ना। मैं यहाँ पे चलता हूँ डायरेक्टली, हालांकि मैं बाहर उसका एक्सेस ले सकता था, लेकिन let's go with here only const my joke will equal to simply document dot query selector, ठीक है। यहाँ पे गाइस आपको सिंपल हैशटैग माई जोक कर देना है एंड दिस इज इट, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो मेरा माई जोक होगा, my joke will be equal to data dot and then value, this is it, क्योंकि ये वही है एंड मेरा काम हो गया है। तो गाइस आपको सिंपली कंट्रोल एस सेव करना है, पॉपअप पे चलना है, एकदम बॉटम पे चल के आपको ये जो स्क्रिप्ट है उसको ऐड कर देना है, ठीक है। सो स्क्रिप्ट का सोर्स एंड यहाँ पे लिख देना index dot J S, control S save. अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, अगर सिंपली यहाँ पे एक्सटेंशन पे इस जगह पे इसको आपको एक बार रिफ्रेश करना होगा, यहाँ पे चलते हैं एंड इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ, ऑलराइट गाइस मुझे डेटा नहीं आ रहा है and I just realise data इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि माई जोक को मैंने गेट कर ली, उसमें मैंने डेटा पुट कर दिया, बट एज सिर्फ इतना लिखने से थोड़ी होगा, we need to write inner H T M L. अब उस पर्टिकुलर पैराग्राफ के अंदर वो ये वैल्यू को ऐड कर देगा। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ वापस से, एक बार रिफ्रेश करना है, यहाँ पे चलना है। So three two one and boom guys, see my space actually isn't your space, जो भी हो हमें डेटा आ रहा है। मैं एक और बार रिफ्रेश करूँगा, मैं यहाँ पे चलता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ, ओ माय गॉड, जो भी हो आपने देखा कितनी ईजिली हमने अपना खुद का एक एक्सटेंशन क्रिएट की। आप देख सकते हो जब भी उस पर हम क्लिक करते हो मुझे उस पर डेटा भी दे रहा है, तो एटलीस्ट ना आपके सिस्टम में तो इंस्टॉल हो ही चुका है। आप जब इस पर क्लिक करोगे, एक एवरीडे मॉर्निंग उठते ही आपको अगर जोक सुनने का मन कर रहा हो, अब इस पर क्लिक करो आपको जोक मिल जाएगा। लेकिन ऑसम तब होगा ना जब ये जो एक्सटेंशन है बाकी के लोग भी इसको एक्सेस कर सके, है ना, तब बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, राइट। तो उस समय गाइस आपको क्या चाहिए होगा, we need to give some permissions, ठीक है। यहाँ पे एकदम अच्छे से बताया कि we need to give some permissions. तो एंड हाँ, आइकन्स का मैंने आपको बताया, आप डिफरेंट आइकन्स भी इस तरीके से यूज़ कर सकते हो अलग अलग साइजेस के लिए, ठीक है। आप इसको एक बार जरूर गो थ्रू कर लीजिएगा।
ये देखो guys we need to give this permissions, तो ये परमिशंस भी आप वहाँ पे ऐड कर दीजिएगा। एंड हाँ, अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप इसको होस्ट कैसे करोगे। नाउ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये कि अब आप इसको होस्ट कैसे करोगे ताकि लोग भी इसको एक्सेस कर सके, बाकी लोग सर्च करके इसको अपने सिस्टम पे ऐड कर सके। तो गाइस आप देख सकते हो कि publish in the Chrome web store कैसे करना है, ये देखो गाइस यहाँ पे सिंपल क्रिएट योर आइटम को आपको जिप फाइल क्रिएट करना है, आपको, आपको एक डेवलपर अकाउंट सेटअप करना होगा, अपना जो आइटम उसको अपलोड करना है, add assist for your listing and then submit your item for publishing and that's it. A to Z यहाँ पे बताया, ये प्रोसेस फिर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, मे बी आपको थोड़ा पे करना पड़े, बट इससे गाइस आपका काम हो जाएगा। इन्होंने एक का एक ए टू जेड बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। But I really hope guys आपको आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। प्लीज़ आप नीचे कमेंट में ये मत लिखिएगा कि लाइक आपने इसको होस्ट करके क्यों नहीं बताया, लेकिन गाइस ऑलरेडी यहाँ पे सब कुछ है। मुझे इतना दिखाना था कि अब आप अपने सिस्टम पे ये कैसे कर सकते हो, एंड देन अगर आपको उसको होस्ट करना है, दुनिया के साथ शेयर करना है, देन सिंपल ये रेफरेंस तो है आपके पास, right? And I know at least इतना पढ़ के आप खुद से कर ही लोगे। सो गाइस ये अगर आप करते तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि मैंने इसको लाइव होस्ट कर दिया, एंड अपना जो एक्सटेंशन का नाम लिंक है वो नीचे शेयर जरूर करना। एंड हाँ, साथ ही साथ गाइस ये जो थापा टेक्निकल कोड फेस्ट है इस पर जरूर पार्टिसिपेट कीजिएगा, बिल्कुल फ्री है, एक्साइटिंग प्राइजेस है, बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है आपको। JavaScript का ये जो वीडियोस को जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया गाइस, मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन एंड खुशी तब मिलती है जब आपको कुछ सीखने को मिलता है, एंड, एंड उसके साथ अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो भी ठीक है। तो गाइस हमारा नेक्स्ट टारगेट है 5 लाख सब्सक्राइबर। अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys, thank you so much, take care.